फैक्टरी में उर्जा की बचत तो चलो बिन्नी, आज हम सब को पापा की फैक्टरी देखने जाना है, याद है ना? पिट्टू, तुम तो पहले से ही तयार हो, मैं भी तयार होकर आती हूं, फिर सब चलते हैं अच्छा, चलो चलो, मैं तयार हूँ, अब चलते हैं, चलो, हाँ, चलते हैं लो, हम पहुँच गए, फैक्टरी, अरे-अरे, फोदे को पापा आ गए, अरे बच्चो, आ गए तुम लो, आचा, आचा, पापा कैसे हो? बहुत अच्छे पापा अरे, इतने बड़ी चमनी, इतना सारा धुआ, वो भी इतना काला चमनी है, तो दुआ तो होगा, पर गहरे-काले दुआ का मतलब है, कि इन दन की खपत जाधा हो रही है मिल्कूर ठेक कहा तुमने बच्चो, लगता है हमें जल्दी ही इसकी जाच करानी होगा अच्छा चलो, आव अंदर चलते हैं, आव अच्छा पापा इतना तेल का लीकेज? सुनो भाईयो, सुनो सब लोग, रामू, शामू, इदर आओ जी सर, जी सर, रमेश, हाँ जी सर, इदर आजाओ सुनो भाई, हमें जल्दी से जल्दी इस लीकेज को बंद करवाना है क्योंकि बूंद बूंद गिरने से सालाना लगबग, दो हजार लीटर तक ओयल बरबाद हो सकता है, समझें? साहब, सुरेश, ये देखिए, इस बारना ये बिजली का बिल इतना जादा आया है फैक्टरी का, अच्छा अच्छा अच्छा, लगता है, मशीने ज्यादा उर्जा खर्च कर रही है, उनके मेंटेनस पर अधिक ध्यान देना होगा, ठेक है सुरेश, कुछ करते हैं, ठेक ह पापा, अपने घर की तरह यहां भी LED लाइट लगवा लिजिए, विल्कुल, सही कहा तुमने, वैसे भी हमारी कंपनी जल्दी एनर्जी और्डिट करवाने वाली है, जिसके सुझावों दौरा बिजली और तेल की बचत होगी, अच्छा, पापा, अब हमें भी ऊर्जा की जरूरत है, पूर्चा, अरे, अब समझा, बिल्कुल सही, तो चलो, खाना खाएं, अब आओ अच्छा, आओ, इन्धन सन्रक्षन की जिम्मेदारी, जन्गन की भागीदारी, जन्गन की भागीदारी, झालो, आओ, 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 आओ,